तो हेलो दोस्तों, Bybit जैसे कई भी एक्सचेंज है उसमें कैसे आपको डिपॉजिट करना है, मतलब कि अभी हम Bybit में डिपॉजिट करने वाले हैं लाइव। तो यहाँ पे कोई भी आपको थर्ड पार्टी आपको यहाँ पे यूज़ नहीं करनी है, ना ही आपको कोई क्रिप्टो यहाँ पे बाय करना है। सिर्फ यहाँ पे गूगल पे या फिर UPI या फिर अपने बैंक अकाउंट से भी डायरेक्ट यहाँ पे आप अपने पैसे यहाँ पे डिपॉजिट कर सकते हो, यो भी USDT में। तो यहाँ पे तुम देख सकते हो कि मेरा यहाँ पे जो बैलेंस है वो जीरो दिखा रहा है। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको डिपॉजिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे तुम देख सकते हो बाय विथ INR, तो उस पर क्लिक करने के बाद आपको जितने भी अमाउंट का यहाँ पे आपको लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पे सौ कर रहा हूँ, तो यहाँ पे जितने भी आपको लेना है USDT, जितने भी पैसे का आपको लेना है, आपको इंडियन रुपीस में लिखना है। आपको मैं यहाँ पे डेढ़ सौ लिखता हूँ, फिर भी आपको देख से देखने को मिलता है। देखो यहाँ पे कुछ दिखा रहा है। तो यहाँ पे हम थोड़े से ज़्यादा यहाँ पे बाय करने की यहाँ पे सोच रहे हैं, क्योंकि जितना भी कम करोगे उतना मतलब कि हमको फ़ीस तो देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे क्या करना है, तो यहाँ पे हम आ, सोच रहे हैं कितना, यहाँ पे 200 काम कर देते हैं, 200 का हम बाय करते हैं। तो देखो यहाँ पे सिंपल ही आ गया, जितने भी यहाँ पे गूगल पे आ गया, फ़ोन पे आ गया, you Paytm, UPI आप आपको देखने को मिलता है। तो मैंने आगे यहाँ पे देखने को मिल सकता है। यहाँ पे तुम देख सकते हो पे नाउ और सारी चीज़ यहाँ पे डिटेल्स में लिखी हुई हमको मिली है। तो यहाँ पे जो भी सेलर्स है उसकी UPI आईडी आपको कॉपी कर लेनी है और उसका नाम आपको आपको ध्यान रखना है कि वो आप सही जगह पे आप पे करते हो या नहीं। तो सबसे पहले क्या करना है, पेमेंट कंप्लीट करने के करने के लिए क्या करना है, आपको सेलर्स की UPI आईडी कॉपी करनी है। सारी सारी जगह पे आपको UPI आईडी देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको एंटर अमाउंट कर देना है जितना भी आपको लेना है। उसके बाद आप पेमेंट कंफर्म करोगे तो यहाँ पे सेकंड दिखाने लग रहा है कि मतलब कि नौ मिनट के अंदर आपको पेमेंट कर देनी है, वरना ये जो है वो ऑर्डर है आपका कैंसिल हो सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे UPI आईडी आपको देखने को मिल जाए तो उसको कॉपी करना है और आपको गूगल पे के अंदर से, मैंने गूगल पे सिलेक्ट किया हुआ था, तो आप गूगल पे के अंदर से आप यहाँ पे कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो बायर्स है उसके सामने हम बात करेंगे, उसके बाद हम पेमेंट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बाय करते हैं, मतलब कि बात करते हैं, उसके बाद हम जाके हम यहाँ पे करेंगे बाय, क्योंकि सेलर्स को भी पता होना चाहिए कि हम बाय करते हैं, उनको भी इन्फॉर्म कर देना है, ठीक है। तो ये UPI जो मैंने कॉपी की थी वो यहाँ पे आपको देखने को मिली थी। तो यहाँ पे देख सकते हो कि आ, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ पे ऑन दिस, तो चलो हम नहीं लिख रहे, यहाँ पे देखते हैं हम हेलो किया है तो रिप्लाई आता है या नहीं आता। अगर नहीं आता तो हम दूसरा सेलर ढूंढेंगे। यहाँ पे रिकमेंड किया है Bybit ने, तो ऑब्वियसली यहाँ पे वो ऑनलाइन ही होगा, ठीक है। तो हम Bybit में आते हैं फिर से और वेट करते हैं जो सेलर्स का रिप्लाई आता है या नहीं आता। तो सबसे पहले हम गूगल पे में आए हैं। गूगल पे में आने के बाद हम क्या करेंगे, UPI आईडी को हम सिलेक्ट करेंगे क्योंकि हमने UPI आईडी यहाँ पे कॉपी की है। तो UPI आईडी हम जैसे ही कॉपी करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे हमारा नाम, यहाँ पे उसका जो नाम था वो आ गया। तो नाम कंफर्म कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हो सेम नाम है प्रकाश राव, तो यहाँ पे भी प्रकाश राव आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे तुम देख सकते हो प्रकाश राव, चलो सही है। तो उसके बाद हमको क्या करना है, पेमेंट यहाँ पे दो सौ रुपये कर देनी है। मतलब कि मैंने दो सौ लिखा था, मुझे दो सौ का ही यूएसडीटी बाय करना है, तो मैं दो सौ ही यहाँ पे पेमेंट करूँगा। आपको जितना भी अमाउंट आपने लिखा था, जितना भी बाय करना था, उसका आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो ये मैंने यहाँ पे कर दिया, तो उसका स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले लेना है, क्योंकि उसको उसने बोला था कि स्क्रीनशॉट आपको सेंड करना है जो भी पेमेंट किया है उसका। तो मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे ओके उसने मुझे दे दिया है। तो अभी यहाँ पे आप देख सकते हो सेलर्स ने मुझे रिप्लाई दे दिया है कि I am online. तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे स्क्रीनशॉट भेज देता हूँ और लिख देता हूँ कि पेमेंट डन। तो यहाँ पे पेमेंट डन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ताकि उसको पता चल जाए कि नहीं भाई पेमेंट हो चुका है। स्क्रीनशॉट ज़रूरी है, स्क्रीनशॉट भेज दो जिस भी सेलर से आप यहाँ पे आप बाय करते हो यूएसडीटी या कोई भी चीज़ आप बाय करते हो। तो यहाँ पे पी टू पी ट्रेडिंग में आपको पहले वो भी खुद बोल देगा कि आपको स्क्रीनशॉट ज़रूरी भेजना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि देख लो यहाँ पे तो पी टू पी ट्रेडिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे हमारा दो सौ रुपये का जो यूएसडीटी है वो आ चुका है, दो यूएसडीटी यहाँ पे आ चुका है। तो सबसे पहले क्या करना है हमको, एसेट में जाने के एसेट में जाएंगे, फिर देखेंगे। देखो पहले हमारा यूएसडीटी कितना था, जीरो यहाँ पे बैलेंस था, अभी दो यूएसडीटी यहाँ पे दिखा रहा है। यहाँ पे Bybit रिव्यू मांग रहा है तो हम रिव्यू दे रहे हैं। तो ट्रस्टेड यहाँ पे थोड़ा सा कुछ ले लेते हैं ताकि Bybit को अच्छा लगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे तुम देख सकते हो कि यूएसडीटी हमारे आ चुके हैं दो, यहाँ पे दो डॉलर यहाँ पे हमने बोला था, दो डॉलर यहाँ पे आ चुके हैं। तो ऐसे ही आप Bybit में आप डिपॉजिट कर सकते हो, फंडेड अकाउंट ऐसे ही बाय कर सकते हो, जो भी करना है आप कर सकते हो।